हेलो नमस्ते सुस्रियाकाल दोस्तों मैं आज आपके सामने आई हूँ इट इस नॉट जस्ट वीडियो इसको मैं पॉड्कास्ट पे भी डालने वाली हूँ उसका लिंक मैं आपके साथ शेयर कर दोंगे कि मैं चो पॉड्कास्ट करती हूँ वो पॉड्कास्ट होता है कि मैंने मेरी जिन्दगी में क्या experience किया उसके बारे में अब ही आज संडे है मैं बहुत सारा काम मेरा पेंडिंग था मैं वो लेकर बैटी थी तो सोचे साथ में यह भी कर दूँ लास्ट टीया मैं ने नहीं कर पाई but I'll just love it मुझे बहुत पसंद है podcast करना क्योंकि इस पर आप बात करते हो अपनी experiences में शेयर कर पाती हूं और पता है जब मैंने start किया था था ना तब मुझे इतने सारे thoughts आये थे कि मैं ये भी कर सकती हूं मैं ये भी आप लोगों के साथ शेयर कर सकती हूं पर पत आप लोगों को ये पसंद हो गया है तो मैंने सुचा क्यों नहीं आप लोगों से वापस से ये start करो और साथ में मैं ये यूट्यूब पर डालने वाली हूं तो I hope आप लोगों को ये पसंद आएगा it's not a कोई ज्यान की वीडियो it's not a anything which I want to make you all learn but it is all about my experiences की जिन्देगी आ आपको कैसे क्या क्या सिखाती है बट आज इस एज में आके तो मुझे असा लग रहा है कि मैंने अच्छली में कुछ सीखा है I think this reflection आ रहा है मैंने कुछ सीखा है तो वह ये है कि सबके लाइव के experiences बहुत अलग होते हैं बहुत यूनीक होते हैं सबको अपना एक रास्ता ख दो क्या क्या चीज़ें आपको सामना करना पड़ता है कैसे यह दूसरों के रास्तों से अलग होता है क्यों आपको यसा लगता है कि जो आप कर रहे हैं वह आपके लिए ठीट था क्यों दूसरों के लिए आपका decision सही नहीं होता है ऐसे बहुत सारी चीज़ें जो अपन हर स्पेस करते हैं तो उन सब चीजों के बारे में अपना आज बात करेंगे पहला मेरा टॉपिक जो मैंने लिया है ताट इस अल अबाउट जैन्वरी जैन्वरी इस फुल ओफ इंजाइटी फॉर में इस यह फिर्स ली मोस्ट आफ यू लो कि मेरे पाउंके थम में बहुत करवाना पड़ा मेरा नेल जो है वह अंदर की साइड में घुसता है और उसके वजह से मुझे बहुत जादा प्रब्लम फेस करनी पड़ रही थी तो मैंने उसका ऑपरेशन करवाया दाट इस और रिलीफ फॉर मी मेरे को बहुत जादा आराम रहा बट या इस विंटर आइ पहले से वह पूर पग गा था बहुत जादा प्रब्लमाटिक हो गया था, मैं बहुत चाइंम से प्रप कर वाना चाएथी तीवा तर उसका ग् amendment seems रहीं तो चार्शे चाहितीद बहा स nourक्त का है लोग्द अका माई है। कि अविए की को जा फारर्शाया वो मुझे उठा के लेके गए हैं आस्पिटल and I am very thankful to all of them कि literally it means a lot जो चीज आप अभी अपने लिए नहीं कर पाते हो वो आपके friends या फिर आपके family या आपके special ones आपके लिए कर देते हैं अगर ऐसा कोई experience आपका भी है तो मुझे please बताईए comment कीजिए इस वीडियो के तुरू और किसी भी चीज के तुरू आप मुझे contact कर सकते हैं तो please कीजिए मुझे पताईए कि कैसा कितना अच्छा होता है वो experience मुझे sure है कि सबके लिए अलग होता होगा तो कितना अच्छा होता है कि जब कोई आपका अपना आपके लिए चंदा करता है आपके लिए कुछ करने की कोशिश करता है मुझे लगता है इस बेस्ट फीलिंग इवर तो वो operation हुआ and I took like one week break तो उसमें मैंने बहुत कुछ देखा पढ़ा पुरा time waste किया वैसे तो कुछ creative नहीं कर पाई but काफी आल मतलब ऐसा रहा कि this is a lifetime thing मैं इसे relief हो गई हूँ कि अब मुझे इसमें problem नहीं आएगा कि I start wearing shoes now इस पुरी सर्दी मैं sleepers में गुम रही हूँ guys मैं socks भी नहीं पहन सकती हूँ I literally face a lot जैपुर में इतनी extreme सर्दी है उसके बाव जुग मुझे बिना श्यूस के या उसके गुमना पढ़ रहे तो I am very like I am very proud I am very proud on myself कि literally मैं यह कर पाई कि operation कर वा लिया है खुद के बाल में तोड़ा बहुत सोचा बट मैं literally हमेशा से I don't know why मैं खुद से ज़रा importance मेरे work को देती हूं हमेशा से creative thing is all about कि मैं अप आई हूं बट जो मेरा basic income है जो मेरा important mainstream income है मैं उसको बिलकुल नहीं छोड़ पाती हूं I don't know why यह मेरी हमेशा से कि मुझे अब realize होता है कि यह मेशा से हमीनी mistake है कि लोग कहते हैं कि आप क्यूँ earn करते हो बहुत सारी motivation videos और यह सब अपन देखते हैं तो वो लोग बोलते हैं कि आप क्यूँ earn करते हो अगर आप यही नहीं कर पाए तो राइट खुद के लिए कुछ नहीं कर पाए तो तो मेरा अच्छले में सियर का resolution था कि मैं खुद के बारे में थोड़ा सोचूंगी खुद को time दूंगी खुद के एक उसके बारे में सोचा करूंगी तो इसलिए वो मेरे मेरे में एक बहुत बहुत बड़ा कह सकते हैं अचीवमेंट है कि खुद के लिए थोड़ा सो time निकाला I am literally blushing because I am thankful for that मैं explain नहीं कर सकते हूं actually कि देखें जिसे आप ऐसा imagine कीजिए कि आप और आपकी soul और आपके body दो अलग चीज़े हैं right तो आपकी body pain में है और आपकी soul is not allowing you right तो अगर आपकी soul ने आपको allow कर दिया आपकी body को allow कर दिया है to think of themselves तो मेरे साथ वही हो रहा है कि दो अलग अलग identity मैंने कर ली थी एक work की और एक body kick तो मैं हमीशा work को prioritize कर रही थी खुद को नहीं कर पा रही थी तो उस वज़े से मैं थोड़ा सा shaky हूं हमीशा से इस चीज़ को लेके खुद के बारे में थोड़ा कम सोच पाती हूं कुछ ऐसे extreme dream of नहीं करती हूं मैं तो इसलिए I'm thankful for that and I hope मैंने इस बार खुद से ये promise भी किया है कि मैं जादा से जादा podcast प्लाने के खोशिश करूंगी और इस बार मैं इसको YouTube पे भी डाल रही हूं तो it is like more valuable for me also I know I'm looking pathetic but actually मुझे भी बनाना था हूं मैं पान में बनाने का प्लान करती हूं सुझज़ के बनाने का प्लान करती तो मैं नहीं कर पाती तो ignore my look और इफ आपको ये पसंद आया है तो नीचे लिंक है follow me on that podcast मेरी सारी वीडियो सुझ़ी पे लाइव होगी मैं इस बार ये कोशिश कर रही हूं कि जो भी मेरी thoughts है वो मैं तुरंत आप लोगों के साथ share कर पाऊं ना कि उसको delay करू for the next वो तो मैं ऐसा कुछ promise नहीं करूँगी कि week में कितनी videos आएगी या week में कितने podcast आएंगे but I'll try my best कि मैं इस बार literally continued है सकूँ thank you all and follow me if you like if you like my voice if you like me और तो क्या बलू okay have a great day goodbye